अब यहाँ से मैं देखूं कि ये कॉयल है, one turn made a wire of certain length. चलो एक कॉयल बना लेते हैं ये वाला। अब इसमें लेंथ एल है, इसकी रेडियस आर है, तो इसको मैं कॉयल फर्स्ट बोल देता हूँ, तो रेडियस आर वन बोल देता हूँ। Certain length, same length coil turn into two made if the same current is pass through the both the case. अगर एक कॉयल है of wire of certain length and then form from the same length two turn, एक कॉयल है जिसकी लेंथ एल है, अब इसी लेंथ का मैंने दूसरा कॉयल बनाया जिसमें नंबर ऑफ टर्न्स टू आ जाएगा, लेकिन रेडियस इसका चेंज हो जाएगा, मान लो आर टू हो गया, इसमें रेडियस आर टू हो गया, लेकिन लेंथ इसका भी सेम है। तो कहता है अगर इस इसमें करंट की वैल्यू सेम है, इसमें भी आई है और इसमें भी आई है, तो मैग्नेटिक फील्ड यहाँ पर जो मैग्नेटिक फील्ड बी है और यहाँ पर जो मैग्नेटिक फील्ड वो बी टू है, मान लो बी वन है बी टू है, तो ये कहता है कि B one upon B two की रेशियो निकालनी है, ठीक है, B one upon B two. तो वैसे तो आपको रिजल्ट याद है इसका कि तो आप डायरेक्ट अप्लाई कर सकते हो। जैसे मान लो मुझे रिजल्ट याद है, अगर नंबर ऑफ टर्न्स एन कर देते हैं तो मैग्नेटिक फील्ड बी टू की जो वैल्यू है N square times B one हो जाता है। टू टू टर्न किए हो तो एन का स्क्वायर फोर हो गया, तो बी वन मतलब आ जाएगा B one upon B two जो है वो अगर तुम देखोगे B one upon B two, B one upon B two की जो वैल्यू आ जाएगी वो one ratio one by four आ जाएगी। इस हिसाब से बी ऑप्शन सही है। अगर ये रिजल्ट याद नहीं है, ठीक है, तो आप इसको डिराइव कर लो सेकेंड मेथड, मतलब ये थोड़ा मेथड लेंदी पड़ेगा। पहले वायल के लिए मैग्नेटिक फील्ड लिखो mu naught I two R ये, और आर लेंथ एल है तो ये आ जाएगा two pi R one length L, और यहाँ से मुझे आर वन की जो वैल्यू मिल जाएगी एल अपान टू पाई, तो ये उठा के अगर यहाँ लेंथ के टर्म में रखोगे तो मैग्नेटिक फील्ड बी वन की जो वैल्यू आ जाएगी वो म्यू नॉट आई पाई और डिवाइडेड बाई टू ने टू को ख़त्म कर दिया एल। तो ये जो है मैग्नेटिक फील्ड पहले वाले के सेंटर पे आ जाएगी। अब आप इसमें दूसरे वाले में आपने दो टर्न्स कर दिए हैं तो वहाँ पर जो मैग्नेटिक फील्ड बी टू की वैल्यू जो है आ जाएगी, देखो बी टू कितना हो जाएगा, बी टू जो आ जाएगा म्यू नॉट आई, करंट की सेम है, टू रेडियस आर टू और नंबर ऑफ टर्न से मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो नंबर ऑफ टर्न्स इसमें टू है तो लेंथ की सेम है तो रेडियस यहाँ भी निकाल लो तो टू पाई आर टू और नंबर ऑफ टर्न्स टू है तो ये लेंथ इक्वल होना चाहिए, तो यहाँ से रेडियस आर टू की वैल्यू आ जाएगी एल अपान फोर पाई, और ये एल अपान फोर है आर टू है और नंबर ऑफ टर्न्स इसमें टू है, तो ये ले जाके यहाँ रखोगे तो बी टू की जो वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी mu naught I two times और टू और आर टू की value L upon four pi, तो ये टू टाइम्स कट गया, मतलब ये आ जाएगा फोर और mu naught I pi divided by L, इसको सॉल्व कर लो, मतलब ये आ जाएगा फोर टाइम्स बी वन। तो obviously B one upon B two की जो वैल्यू आ जाएगी वो वन बाई फोर आ जाएगा दोनों मेथड से। ऐसे तो मैग्नेटिज्म अगर हम करते हैं तो इस रिजल्ट को याद कर लेते हैं कि अगर कोई कॉयल है जिसका लेंथ एल है, उसी कॉयल का एन टर्न्स कर दिए तो magnetic field N square times बढ़ जाती है।